नमस्कार दोस्तों, मैं Mukesh Jain आज आपसे एक गंभीर मुद्दे पर चर्चा करने आया हूं। जैसा कि आप दैनिक समाचार पत्रों में पढ़ रहे होंगे, चाइना हर तरह से भारत पर अपना प्रभाव जमाने में लगा हुआ है, चाहे आर्थिक रूप से हो। आर्थिक रूप से वह अपना घटिया से घटिया निम्न गुणवत्ता वाला सामान भारत में भेजकर भारत से करोड़ों डॉलर कमा रहा है। दूसरी तरफ सीमा पर वह अपनी नई चाल चल रहा है। एलएसी पर कभी उसके सैनिक अंदर घुस जाते हैं, फिर भारत के वीर जवान उन्हें बाहर खदेड़ते हैं, फिर भाग जाते हैं। अभी लद्दाख वाले क्षेत्र में आ गए, इधर घुसने का प्रयास किया, हमारे जाबाजों ने वहां से भी उन्हें भगा दिया। समुद्र में भी अपना विस्तार करने का प्रयास कर रहा है, उसने पाकिस्तान को अपने कब्जे में ले लिया है कुछ प्रलो-, प्रलोभन देके। आपको तो मालूम है वैसे ही पाकिस्तान भिखारी हो चुका है, कटोरा लेके मांगता फिर रहा है, अमेरिका ने दाना देना बंद कर दिया है, तो वो चाइना की गोद में जा बैठा है। अब चाइना उसको पैसा दे रहा है जिससे भारत में आतंकवादी गतिविधियां बढ़ रही है। अर्थात चाइना हमसे व्यापार करता है, हमारे यहाँ उसका घटिया माल भेजता है और हमारा जो पैसा बाहर जाता है उस पैसे को वो पाकिस्तान को देकर भारत में ही आतंकवाद फैलाने का प्रयास करता है। अर्थात इस चाइना की चाल हमें बहुत समझना होगी। हालांकि चाइना मुगालते में है, उन्नीस सौ बासठ वाला भारत नहीं है ये, ये आज का भारत है, ये सशक्त भारत है। आज दुनिया में भारत के लोग अपना डंका बजा रहे हैं। जितने भारतीय विदेशों में बड़े-बड़े पदों पर हैं वो सब हमारे गौरव हैं। चाइना को ये चीज़ समझना चाहिए कि भारत से पंगा उसको बहुत महंगा पड़ेगा। दोस्तों, क्या हम कुछ योगदान कर सकते हैं? एक बार क्या हुआ कि मैं एक जगह बैठा हुआ था, तो उनका एक छोटा सा बच्चा, दस साल का बच्चा मेरे पास आया। वो भी चाइना वाली न्यूज़ सुनता रहता है, भारत चाइना युद्ध वगैरह। तो उसने मेरे से कहा कि अंकल, मैं इसमें कैसे योगदान दे सकता हूँ, मैं अपने देश की मदद कैसे कर सकता हूँ? मैंने कहा बहुत सरल तरीका बेटा। मैंने कहा आप जो पिचकारी लेते हो वो चाइना की आती है। आप मना कर दीजिए कि हम चाइना की पिचकारी नहीं छोड़ेंगे, हम भारत की पिचकारी लेंगे, चाहे वो कुछ महंगी होगी, कोई दिक्कत नहीं, क्वालिटी अच्छी होगी, हम भारत की लेंगे, हम लोकल लेंगे, नहीं लेंगे हम विदेशी सामान। आप जो खिलौने लेते हो आप उनका बहिष्कार कर सकते हो। आप बच्चे हैं, आप अपने बच्चों का ग्रुप बनाओ, अपने स्कूल में बात करो, अपने दोस्तों से बात करो कि नहीं हम चाहे फटाके नहीं छोड़ेंगे, और अगर छोड़ेंगे तो हम केवल भारतीय छोड़ेंगे, महंगे होंगे तो कम छोड़ेंगे। हम यदि दीपावली पर सजावट करेंगे तो हम भारतीय दीपों से करेंगे, भारतीय लाइट से करेंगे, चाइना का हम बहिष्कार करेंगे। अर्थात बच्चों में भी समझ पैदा हो रही है भारत के। और जिस दिन भारत का बच्चा बच्चा जाग गया, उस दिन चाइना की हम अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी तोड़ देंगे। लेकिन यह कहना सरल है, इसलिए नहीं कि हम नहीं कर सकते, हम कर सकते हैं, परंतु उसके लिए हमें तैयार होना पड़ेगा। हमें हमारे उद्योग बढ़ाना पड़ेंगे, हमारे लघु उद्योग, कुटीर उद्योग का जाल बिछाना पड़ेगा। हालांकि प्रधानमंत्री जी ने वो पूरी प्लानिंग की है, आत्मनिर्भर भारत के नाम से योजना लॉन्च की है। उनका उद्देश्य है कि भारत के हर गांव में कुटीर उद्योग खुले, लघु उद्योग खुले, उसके लिए विभिन्न सुविधाएं भी वो देने जा रहे हैं। अब एक प्रश्न आपके मन में आता होगा कि भारत सरकार क्यों नहीं सीधा चाइना से सामान लेना बंद कर देती है? सरकार ऐसा नहीं कर सकती, क्योंकि हम डब्ल्यूटीओ से बंधे हुए हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से हम बंधे हुए हैं। उसके तहत यदि हमें उसका सदस्य रहना है तो हम किसी भी देश से व्यापार करने से मना नहीं कर सकते। हालांकि हम जितना भारत से चाइना को निर्यात करते हैं उससे सात गुना ज्यादा आयात करते हैं, उतना ज्यादा मंगवाते हैं। उसके पीछे कारण क्या है? वो आइटम सस्ते होते हैं, गुणवत्ता जीरो होती है। चाइना आइटम कोई गारंटी नहीं कि कल आपने दस रुपए का सामान खरीदा वो दस दिन चलेगा कि पांच दिन चलेगा। लेकिन क्या होता है ना, हम लोगों की एक सस्ते की आदत पड़ गई है। लेकिन हमने कहावत नहीं सुनी, महंगा रोई एक बार, सस्ता रोई बार बार। तो हमें कुछ पैसे ज्यादा लगे, लेकिन हमें देश के लिए तो आगे आना होगा। अब आप देखिए चाइना ने हमारे पूरी अर्थव्यवस्था को कैसे ध्वस्त कर दिया। मिट्टी के दिए चाइना से आ रहे हैं। अब हमारे यहाँ के जो कुम्हार बन, छोटे छोटे कुम्हार भाई बहन थे जो अपना छोटा मोटा सामान बना के बाजार में बेचते थे, उसका मार्केट उन्होंने खत्म कर दिया। उन्होंने खिलौने वहीं से चार हजार करोड़ रुपए खिलौने भारत में मंगवाता है, तो हमारा खिलौना बाजार पूरा ध्वस्त हो गया। छोटे छोटे कुलाने जो खिलौने हम घर घर में बनाते थे, हमारा कुटीर उद्योग समाप्त हो गया।
प्लास्टिक के सारे आइटम, इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम, चाहे वो झालर हो, लाइट की झालर हो, पहले हम घर में बनाते थे, हमारे इलेक्ट्रिशियन को काम मिलता था, लेकिन वो भी चाइना से आने लग गई, तो उससे हमारा धंधा चौपट हो गया, ये इलेक्ट्रिशियन हमारे बेरोजगार हो गए। मतलब भारत में बेरोजगारी भी बढ़ गई है। आप समझिए इस चीज को, चाइना हमें कहां कहां चोट पहुंचा रहा है, लेकिन हमें समझना होगा। हमें सारे चाइना जितने आइटम है सबका बहिष्कार करना होगा। 1960 से 70 के दशक में जापान का विश्व बाजार पे कब्जा था, उसके बाद दक्षिण कोरिया कब्जा हो गया, उसके बाद कुछ समय तक ब्रिटेन का रहा और उसके बाद फिर चाइना ने कब्जा जमा लिया। चाइना ने क्या किया कि उसकी उत्पादन लागत घटाई। अब आज हमारे यहाँ ऐसी स्थिति है जितने में वो बेचते हैं उतने में तो हमारे यहाँ बनता ही है। उसके पीछे बहुत सारे कारण हैं, इंस्पेक्टर राज, बहुत सारी फॉर्मेलिटीज, दस जगह से एनओसी, इसलिए कच्चे माल की अनुपलब्धता, या फिर माल बन रहा है उज्जैन में, बिक रहा है दिल्ली में, ट्रांसपोर्टेशन का भी बढ़ता जा रहा है, जबकि भारत में लेबर सस्ता है। यदि हम गांव-गांव, गली-गली, मोहल्ले-मोहल्ले लघु उद्योग, कुटीर उद्योग घरों घरों में स्थापित कर दें और हमारा प्रोडक्शन बढ़ा दें और पूरे विश्व का निर्यात करें, तो निश्चित तौर पे हम चाइना को जवाब दे सकते हैं। अभी हमारा राफेल आया है, राफेल नाम सुन के ही सबकी हालत खराब हो गई है। ऐसा नहीं है, भारत सैन्य उपकरणों में भी आगे जा रहा है। हमने मेक इन इंडिया प्रोग्राम चलाया है। हम अब केवल कोई वस्तु नहीं खरीद रहे हैं, हम उसकी टेक्नोलॉजी भी खरीद रहे हैं। यदि हमने राफेल खरीदा है तो राफेल की टेक्नोलॉजी भी खरीदी है। हम राफेल खुद बनाएंगे आने वाले समय में। हम जो चीज पहले बाहर से आयात करते थे, धीरे धीरे मेक इन इंडिया के प्रोग्राम के तहत भारत में ही बनने लगी है। समय लगेगा, लेकिन चाइना को हमें जवाब देना है। हमें चाहे बिना झालर के दिवाली मनाना पड़े, हम दिए की बनाएंगे और दिया भी हम हमारे कुम्हारों का बना हुआ खरीदेंगे, हमारे देश का खरीदेंगे। लोकल फॉर वोकल। हम हमारे स्थानीय उत्पादों को ही ब्रांड बनाएंगे। यदि हमने प्रण कर लिया कि हम केवल इंडियन ही खरीदेंगे, हमारे ही माल खरीदेंगे और हम उसका प्रचार भी करेंगे, तो क्यों नहीं हमारा जो प्रोडक्ट है वो ब्रांड बन जाएगा और पूरे विश्व में जाएगा।
ज्ञान का खजाना तो भारत के पास है ही सही। भारत आध्यात्म के रूप में, योग के रूप में विश्व गुरु बन सकता है और बनेगा एक दिन। हमारे बाबा रामदेव को देख लो, उन्होंने योग को अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक पहुंचा दिया और भारत के प्रयास से ही हम 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाते हैं। यह हमारी बहुत बड़ी जीत है। जो हमारी प्राचीन संस्कृति है उसको हम पूरे विश्व में फैला रहे हैं। हम हमारे ज्ञान को ऑनलाइन दे सकते हैं। तो हमें चाइना को हर क्षेत्र में मात देनी होगी, एक क्षेत्र में नहीं, हर क्षेत्र में। और चाइना को मात देने का सबसे बड़ा मजबूत हथियार हमारा जो है वो है उसकी अर्थव्यवस्था को ध्वस्त करना। बाकी मोर्चों पे तो हमारी सेना, हमारे जवान लगे हुए हैं, उसको धूल चटा देंगे हम, निश्चित तौर पर चटा देंगे। वहां वो हमसे जीत नहीं सकता, चाहे वो ऐसे 10 पाकिस्तान अपने साथ कर ले, उसे कुछ नहीं होना है। लेकिन हमें उसकी अर्थव्यवस्था की कमर तोड़ना है। उसकी सैन्य शक्ति हमारे मुकाबले में कोई बहुत ज्यादा थोड़ी है, न जनता में न पॉपुलेशन में। धीरे धीरे चीन तो बूढ़ों का देश होता जा रहा है, वहां जवान लोग बचेंगे नहीं थोड़े दिन में। और जवान भारत में है, भारत युवा भारत है, भारत संकल्पवान भारत है, भारत शक्तिशाली भारत है। भारत को कमजोर नहीं समझे कोई। और भारत का राजनीतिक नेतृत्व भी मजबूत है। भारत न हिलेगा, न डिगेगा, न डरेगा, न झुकेगा। इस चीज को जितने भी ये चाइना वाले हैं या पाकिस्तानी हैं, ये अच्छी तरह समझ लें। भारत का नेतृत्व कमजोर नहीं है, भारत की सेना कमजोर नहीं है, तो पीछे नहीं हटेगी। कहते थे तुम 370 हटा दो, हटा दी। अरे हमारा अंग है, हमारा कश्मीर हमारा है। ये तो ठीक है पाकिस्तान में जो पीओके वो भी हमारा है और उससे भी हमारी सरकार प्लानिंग कर रही है। इसलिए सरकार अपनी जगह, सेना अपना काम कर रही है, लेकिन हम जो भारत के नागरिक हैं, 133 करोड़ नागरिक हैं, हमारा भी कुछ दायित्व है। हम भी चाइना का निर्मित जितने भी सामान हैं उनका सबका बहिष्कार करें। क्या होगा, कुछ समय बच्चे खिलौने से नहीं खेलेंगे, थोड़ा महंगा लाएंगे, 4 नहीं लाएंगे, एक खिलौना लाएंगे, 10 झालर नहीं लगाएंगे, एक झालर लगाएंगे। क्या पीपी किट का भी नाम सुना था हमने? कभी बनी थी क्या बाहर? बाहर से लाते थे हम, लेकिन आज भारत में बन रही है। 1 lakh PP kit per day, 2 lakh PP kit per day. Mask हमने कभी इतनी संख्या में बनाए थे, कभी देखे थे हमने? लेकिन आज हमारे उद्यमियों ने, हमारे भारत की जनता ने दृढ़ संकल्प करके पीपी किट का उत्पादन कर लिया। सारे जितने भी सैनिटाइजर्स हैं, बल्क में उत्पन्न की हमने। अर्थात कोरोना काल में भी हमने बहुत अच्छा काम किया है और इस काल ने हमको सिखा दिया है कि हमको हमारे लोकल प्रोडक्ट पे ही आना पड़ेगा। सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा के क्षेत्र में आइए, पवन ऊर्जा के क्षेत्र में आइए, ताकि हमें विदेशों से ये पेट्रोल नहीं मंगाना पड़े और हमारी जो है अर्थव्यवस्था और मजबूत हो सके। यदि हमने सोलर ऊर्जा, समुद्र से भी अब तो तरंगों से ऊर्जा, नदी पे बांध से ऊर्जा, ऊर्जा का हम बचत भी कर सकते हैं। देश सेवा कई तरीके से हो सकती है। चार की जगह दो लाइट जला सकते हैं, एलईडी के बल्ब लगा सकते हैं। तो हमें भी अपडेट रहना पड़ेगा। जहां जहां हम अर्थव्यवस्था को मजबूत बना सकते हैं, हमें पूरा बनाने का योगदान देना चाहिए। साथियों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल सफरनामा बाय Mukesh Jain को सब्सक्राइब करना न भूलें। हम आपको देश प्रेम से ओतप्रोत और भी वीडियो बनाएंगे जो आपको गांव-गांव तक पहुंचाना है, हर घर तक पहुंचाना है, ताकि no China, no Chinese item, China का बहिष्कार करो, स्वदेशी अपनाओ, लोकल अपनाओ, ये नारा गांव-गांव तक पहुंच सके। फिर मैं आपसे एक बार कहूंगा, गर्व से कहो हम भारतीय हैं, वी आर इंडियंस, हम किसी से कम नहीं। दृढ़ संकल्प हमें विश्व विजेता जरूर बनाएगा। तो साथियों, आज इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।